नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है STUDY IAS की एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक इंडिया के Advanced Electronic Warfare सूट के बारे में, जिसका नाम है Shakti। यहाँ पे रिसेंटली जो हमारे Prime Minister हैं नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने ये Shakti आप कह सकते हैं जो वॉरफेयर सूट है, इसे हमारी Indian Navy को दिया है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे इसके बारे में सारी बातें जो कि आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो हमें देखने को मिलती है और हम देखेंगे किस तरीके से आप कह सकते हैं ये जो सूट है वो कह सकते हैं हमारे जो Indian Navy को बूस्ट किस तरीके से करेगा, जो हमारी Indian Navy का डोमिनेशन हमें देखने को मिलता है उसको किस तरीके से मदद करेगा और ज़्यादा बढ़िया करने में। तो ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस कर रहे होंगे। वीडियो, वीडियो को पूरा ज़रूर ध्यान से देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो हमें ये पता लगती है। और अगर आपके कोई डाउट रहते हैं तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं कॉमेंट सेक्शन के अंदर। ओके दोस्तों, आप बढ़ते हैं वीडियो में आगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे एयर टू आई जागृति अवस्थी जी की, और ये भी दोस्तों अपनी प्रिपरेशन इन्होंने करी थी Unacademy के साथ। 24 नवंबर से नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं सभी अपकमिंग इसके लिए, तो आप जाके यहाँ पे खुद को एनरोल कर सकते हैं। और 18-24 नवंबर तक आप लोगों के लिए जो कह सकते हैं यहाँ पे स्पेशल ऑफर हैं, जहाँ पे आपको काफ़ी कुछ जो है नया और इंटरेस्टिंग देखने को मिलेगा। दोस्तों 10% का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप लोग हमारा code STUDY IAS use करते हैं किसी भी अपने परचेज पे, तो आपको यहाँ पे 10% का डिस्काउंट देखने को ज़रूर मिलेगा। अब बात करते हैं इस न्यूज़ के बारे में, आखिर ये न्यूज़ क्या है और किस तरीके से आप कह सकते हैं हमारी Indian Navy के लिए ये काफ़ी एक अच्छी बात हमें देखने को मिलती है। तो अभी रिसेंटली 19 नवंबर को जब आप कह सकते हैं यहाँ पे Rashtra Raksha Samarpan Parv चल रहा था, उस टाइम पे उस ceremony के दौरान हमारे Prime Minister नरेंद्र मोदी जी ने हमारी Indian Navy को Advanced Electronic Warfare आप कह सकते हैं सूट, जिसका नाम है Shakti, उसको आप कह सकते हैं यहाँ पे दिया था। ओके, आप कह सकते हैं कि जो Rashtra Raksha Samarpan Parv है ये एक पार्ट है हमारे Azadi Ka Amrit Mahotsav celebration पे। देखिए दोस्तों, इसके अंदर काफ़ी कुछ यहाँ पे इंटरेस्टिंग हो रहा था, काफ़ी जो एडवांसमेंट है हमें देखी गई है इस पूरे महोत्सव के अंदर। काफ़ी दिनों से जो महोत्सव है चलता हुआ आ रहा है। हमारे पीएम ने यहाँ पे ये जो बिल्ट इन आप कह सकते हैं बिल्कुल इंडिजीनियस बना हुआ एक Light Combat Helicopter और दो small drone जो हैं, जिनका एक का नाम है SWITCH 1.0 UAV और एक का नाम है MR-20, ये दोनों ही बता देता हूँ आपको यहाँ पे बनाए गए हैं इंडिया के स्टार्टअप के द्वारा, और ये भी आप कह सकते हैं दिए हैं हमारी Air Force को। तो देखिए Indian Navy को दिया है यहाँ पे Advanced Electronic Warfare सूट जिसका नाम है Shakti, और हमारी Air Force को दिया है यहाँ पे Light Combat Helicopter और दो ड्रोन। तो ये जो बातें हैं ये आपको ध्यान रखनी है कि किस तरीके से जो है आप कह सकते हैं अभी ये जो हमारे मोदी जी हैं इन्होंने Indian Navy को और हमारी जो Air Force है उसको ये जो है आप कह सकते हैं नई चीज़ें जो हैं ये गिफ्ट करी हैं।
इसके बारे में बताता हूँ तो बेसिकली ये एक इलेक्ट्रॉनिक रहने, एक इलेक्ट्रॉनिक लेयर रहने वाली है हमारे डिफेंस सेक्टर में, और जिस तरीके से जो मॉडर्न रेडार्स हैं उनसे बचाएगी, जो यहाँ पे एंटी शिप मिसाइल्स होती हैं उनसे बचाएगी और इंश्योर करेगी कि यहाँ पे ये लोग एक इलेक्ट्रॉनिक आप कह सकते हैं जो डोमिनेंस है उसे बना सकें और आप कह सकते हैं जो हमारे लिए मैरीटाइम बैटलफील्ड में जो सर्वाइवल है उसको बढ़ा सकें। ये जो सिस्टम है ये रिप्लेस करेगा इसके पहले जनरेशन वाला EW सिस्टम जो कि हमारी Indian Navy यूज़ करती थी। मतलब कि एक एडवांस, जैसा कि इसमें यूज़ किया गया वर्ड उसी तरीके से ये है, पहले भी था लेकिन अभी और एडवांस करके उसे और कुछ नए फीचर्स डाल के उसको फिर हमारी Indian Navy के द्वारा वो यूज़ किया जाएगा। देखिए दोस्तों, इस सिस्टम के अंदर यहाँ पे एक integrated wide band electronic support measure है जिसे हम लोग ESM के नाम से जानते हैं, और एक इलेक्ट्रॉनिक काउंटर मेजर है ECM के नाम से जानते हैं। ये दोनों ही बताता हूँ बेसिकली मदद करते हैं Indian Navy की शिप को मिसाइल अटैक के डिफेंस में। अगर कहीं से मिसाइल अटैक हो रहा है तो यहाँ पे ये अलर्ट कर देगी कि देखिए भाई साहब आपकी जो शिप है उस पर यहाँ पे अटैक होने वाला है तो बच जाइए। और बताता हूँ आपको, बेसिकली ये मदद करेगा कि ये लोग एक एक्यूरेट डायरेक्शन को फाइंड कर सकें और जो यहाँ पे इंटरसेप्शन हमें देखने को मिलता है मॉडर्न रेडार पे, उससे यहाँ पे आप कह सकते हैं जो एक्यूरेसी है वो हमें यहाँ मदद मिलेगी। और इसके अंदर यहाँ पे एक बिल्ट इन रेडार फिंगरप्रिंटिंग लगी हुई है और एक डेटा रिकॉर्डिंग रिप्ले फीचर है। देखिए रिप्ले फीचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि कभी कोई आप मिशन में गए हैं तो आप लोग दोबारा से उस चीज़ को देख के उससे एनालिसिस करके और बेहतर हो सकते हैं। तो ये रिप्ले फीचर जो है ये मुझे तो बहुत बढ़िया लगा। देखिए दोस्तों, इसके साथ साथ ये बताता हूँ ये कैपेबिलिटी जितनी हमारी Indian Navy की है उसे बहुत बढ़िया कर देगा और ये काफ़ी बड़ा माइलस्टोन हमें देखने को मिला है आत्मनिर्भर भारत की आप कह सकते हैं जो मुहिम चल रही थी उसके दौरान एक काफ़ी एडवांस डिफेंस टेक्नोलॉजी यूज़ करवाई जाएगी हमारी Indian Navy के द्वारा। इसको डिज़ाइन किसने करा है, तो जो आपकी DLRL है, defence electronic research laboratory Hyderabad वाली, उसने यहाँ पे इसे डिज़ाइन करा है। ओके, ये जो लेबोरेटरी है ये आपकी DRDO की है और ये बेसिकली क्या बनाती है, जिस तरीके से यहाँ पे कैपिटल वॉरशिप होती है हमारी Indian Navy के लिए, जो कि उसके इंटरसेप्शन पे, उसके डिटेक्शन के लिए, क्लासिफिकेशन और आइडेंटिफिकेशन और जाम करने के लिए आप कह सकते हैं मॉडर्न रेडार्स को, तो ये सारी चीज़ों में आप कह सकते हैं ये जो आप कह सकते हैं हमारी लेबोरेटरी है ये काम करती है। जो रिसर्च होती है वो इन सारी बातों पर होती है और हमारी Indian Navy के लिए भी ये काम करती है। Shakti सिस्टम के बारे में बताऊं आपको तो बेसिकली ये पहला सिस्टम रहेगा जो कि यहाँ पे इंस्टॉल करवाया जाएगा अभी जो आपका आईएनएस विशाखापट्टनम है उसके अंदर। इससे पहले ये इंस्टॉल हुआ था जो बिल्कुल इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट था आईएनएस विक्रांत उसके अंदर। ओके, अब देखिए दोस्तों ऐसे ही बारह जो है Shakti सिस्टम जो है बनाए जा रहे हैं अभी प्रोडक्शन के अंदर हैं और बना कौन रहा है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड भेल बना रही है, जिसे यहाँ पे सपोर्ट करा है लगभग पचास से ज़्यादा एमएसएमईज ने, स्मॉल Micro small medium size enterprises ने। ओके, टोटल कॉस्ट बताई जा रही है 1805 करोड़ रुपए की। ओके, देखिए दोस्तों, ये जो सिस्टम है पूरा अभी इसकी जो स्केड्यूल है कि इंस्टॉल होगा और आप कह सकते हैं अभी प्रोडक्शन में भी है। तो इसके अंदर आपका पी वन फाइव बी और पी वन सेवन ए और जितने भी यहाँ पे तलवार क्लास की शिप हैं वो सब में आप कह सकते हैं ये जो सिस्टम है ये बिल्ड करवाया जाएगा। ओके दोस्तों, तो यही है दोस्तों पूरी वीडियो। आई होप की वीडियो से आपको पता लग गया होगा कि आखिर ये शक्ति जो है ये किस तरीके से आपको देखने को मिलती है और किस तरीके से हमारी Indian Navy के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके दोस्तों, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।